शुभ प्रभात प्यारे बच्चों। आज का हमारा काम, पाठ हमारा चल रहा है, बाघ आया उस रात। यह एक कविता है। इसी कविता से एक एक्सरसाइज ली गई है जो कि आपकी किताब से ही है और पेज नंबर है 114 ठीक है 114 नंबर पेज पर यह एक्सरसाइज है। एक्सरसाइज का नाम है बात बात में। चलिए ध्यान से सुनिए, समझिए, लिखिए और याद करिए। वो इधर से निकला, उधर चला गया। अब प्रश्न बन रहा है, यह बात कौन किसे बता रहा होगा? तो इसका आंसर है बच्चों, यह बात बच्चा अपने बाबा को बतला रहा होगा। अगला प्रश्न बनता है, तुम्हें यह बात, यह उत्तर कविता की किन पंक्तियों से पता चली? यानी कविता में ऐसी कौन सी पंक्तियां हैं जिससे आपको ये बात पता चली? तो इसका आंसर है, वो आंखें फैलाकर बतला रहा था, हाँ बाबा, बाघ आया उस रात। तो ये तो रहे वे दो प्रश्न जिन्हें आप यहाँ से देख के करेंगे। और अगले एक्सरसाइज मैंने आपके लिए ली है, ये देखिए, ये आपका पेज नंबर 115 है और ये है शब्दों की दुनिया। यानी उस काम के बाद आप इस काम को करेंगे। क्या करना है इसमें? क, पाँच साला बेटू ने हमें फिर से आगाह किया। आगाह किया का मतलब क्या हो सकता है? अब इसमें आपके लिए चार पॉइंट दिए गए हैं, जैसे सचेत करना, मनोरंजन किया, बताया और समझाया। तो थोड़ा बहुत दिमाग आप अपना खर्च कीजिए और सोचिए कि क्या इसका मतलब हो सकता है कि पाँच साला बेटू ने हमें फिर से आगाह किया। क्या मनोरंजन किया? पाँच साला बेटू ने हमें फिर से आगाह किया, बताया तो वो तो सिंपल सा ही हो सकता था। या पाँच साला बेटू ने हमें फिर से आगाह किया, समझाया? नहीं, ये तो समझाना भी नहीं, आगाह किया यानी कि सचेत किया, सावधान किया। सचेत और सावधान, ठीक है। तो यहाँ पर सचेत है तो हम इस सचेत वाले बॉक्स पर अपना राइट का निशान लगाएंगे और इस तरह से आप इसे अपनी कॉपी पर करेंगे और साथ-साथ आप इसे याद भी करेंगे। और हाँ, कविता याद करना बिल्कुल ना भूलें। कविता थोड़ी मुश्किल है, छोटी है, इसमें तुकांत शब्द नहीं है। यह गुरु और चेला की तरह ना तो बड़ी है और ना इसमें तुकांत शब्दों की भरमार है, लेकिन जहाँ चाह वहाँ राह। अगर आप चाहेंगे तो आप इस कविता को याद भी कर सकते हैं बच्चों। हर ऑनलाइन क्लास में मुझे आपसे कविता सुननी है और कविता का सारांश भी सुनना है, तो प्लीज़ आप कविता और उसका सारांश अच्छी तरह से याद कर लीजिए, ठीक है। चलिए आज का काम इतना।